Hello व्यूअर्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel the teacher exam में। तो कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। तो दोस्तों बात करेंगे एक और phd admission के बारे में, जिसका notification है कि स्टेट गवर्नमेंट University की तरफ से आ रहा है, जहां पे हम जानेंगे कैसे अप्लाई करना है, नंबर ऑफ वैकेंसीज कितनी है, मिनिमम क्वालिफिकेशन और एडमिशन सिलेक्शन प्रोसीजर के बारे में। तो चलेंगे दोस्तों इसके Official notification पे, उससे पहले हम देखेंगे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट। तो यहाँ पे आपकी जो University है, राज्य विश्वविद्यालय यानी स्टेट गवर्नमेंट University है। phd के सेशन की बात करें तो आपके यहाँ पे तेईस चौबीस रहने वाला है। इसके साथ यहाँ पे इस Video में जो हम पॉइंट कवर करेंगे उसमें आपकी एलिजिबिलिटी के बारे में डिस्कस करेंगे, सिलेक्शन प्रोसीजर क्या रखा गया है, फीस के बारे में जानेंगे, इंपॉर्टेंट डेट्स क्या हैं, रेट के रेट के बारे में, सेंटर के बारे में, उसके सिलेबस के बारे में डिस्कस करेंगे। साथ यहाँ पे हम लास्ट में जानेंगे कैसे आपको अप्लाई करना है और notification कैसे डाउनलोड करना है। यहाँ पे क्वालिफिकेशन की बात करें तो अगर आप यहाँ पे नेट क्वालिफाई नहीं तभी आवेदन कर सकते हैं। अगर आपने पोस्ट ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लिया है, phd करने में इंटरेस्टेड हैं तो ये आपके लिए बेहतरीन फॉर्म है, यहाँ पे आप आवेदन कर सकते हैं और phd में आप सिलेक्ट हो पाएंगे। ये आपके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हो जाते हैं। इसके अलावा इसके Official notification पे चलेंगे, जिन इन सारे पॉइंट्स को डिटेल्स में डिस्कस करेंगे। लेकिन चलने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकॉन दोस्तों जरूर प्रेस कीजिए। तो यहाँ पे दोस्तों जो मैं जो, जो भी notification डिस्कस करूँगा वो आप मेरे Telegram चैनल डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो हम चलेंगे यहाँ पे आपका notification देखेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे आपकी जो University है, University of kalyani की तरफ से आवेदन पत्र मांगे गए हैं, जो कि एक बहुत बेहतरीन विश्वविद्यालय है। ये आपको वेस्ट बंगाल में देखने को मिलेगा। ये दोस्तों आपका यहाँ पे notification है, जो यहाँ पे कल ही इसका notification रिलीज़ किया गया है। और यहाँ से कल ही यानी जो आपका तीस एक दो हज़ार तेईस थी, सबसे एप्लीकेशन फॉर्म आप ऑनलाइन कर बात करेंगे यहाँ पे इसके जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उसको डिटेल्स में हम डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे पहले तो आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरना है। इसके साथ ही अगर हम बात करें आपकी phd प्रोग्राम के बारे में, जिन आपके सब्जेक्ट के बारे में, तो यहाँ पे दोस्तों दो आपकी फैकल्टी दी गई हैं। एक तो faculty of arts and commerce है, दूसरी आपके यहाँ पे फैकल्टी ऑफ education है। लिमिटेड यहाँ पे सब्जेक्ट्स मेंशन किए गए हैं, जिसमें आप यहाँ पे हिस्ट्री में, बंगाली में और hindi में आवेदन कर सकते हैं और आप यहाँ पे education के लिए आवेदन कर सकते हैं। ये यहाँ पे आपकी चार सब्जेक्ट्स हैं जिनमें आप phd के लिए आवेदन कर पाएंगे। सीट्स के बारे में यहाँ पे दोस्तों कोई जानकारी नहीं दी गई है। अगर बात करें यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म के बारे में, तो यहाँ पे आपका एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हुआ था तीस एक दो हज़ार तेईस से, लास्ट डेट इसके यहाँ पे बारह दो दो हज़ार तेईस है। उससे पहले अपनी एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट कर दीजिएगा। और यहाँ पे अगर हम बात करें दोस्तों आपकी phd फ़ीस के बारे में, तो यहाँ पे जो जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट्स हैं, O B C A, O B C B के कैंडिडेट्स को यहाँ पे छः सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ीस पे करनी है। अगर आप आते हैं S C S T category से, जो कि वेस्ट बंगाल के सिर्फ एस सी एस टी मान्य होंगे, उनको यहाँ पे एक सौ पचास रुपये एप्लीकेशन फ़ीस पे करनी है। इसके साथ यहाँ पे अगर आप बात करें आपकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में, तो दोस्तों यहाँ पे एलिजिबिलिटी में वही है कि आपके पास मास्टर डिग्री में 55% मार्क्स होने चाहिए, आप यहाँ पे एलिजिबल हैं, आप आवेदन कर सकते हैं। अगर आपके पास 55% मार्क्स नहीं और आप आते हैं S C S T O B C के नॉन क्रिमिनल या डिफरेंट लेवल कैंडिडेट्स हैं, तो यहाँ पे आपको पाँच परसेंट का रिलैक्सेशन मिलता है। अगर आपके पास 50% मार्क्स हैं पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल पर, तो यहाँ पे आप एलिजिबल हैं, आप आवेदन कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप यहाँ पे 19 सितंबर उन्नीस सौ इक्यानवे से पहले अपना पोस्ट ग्रेजुएशन कंप्लीट किया तो आप भी यहाँ पे एलिजिबल हैं, 50% मार्क के साथ आवेदन कर पाएंगे।
ये दोस्तों आपके यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया हो जाती है। बात करें अगर आपके सिलेक्शन प्रोसीजर के बारे में तो दोस्तों यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसीजर में आपका एक एंट्रेंस एग्जाम प्लस आपका इंटरव्यू कंडक्ट कराया जाएगा और उसी के माध्यम से यहाँ पे आपका सिलेक्शन होने वाला है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें आपके रेट यानी research एंट्रेंस टेस्ट के बारे में तो यहाँ पे अगर आपके पास सिर्फ 55% मार्क्स हैं तो यहाँ पे आपको एग्ज़ाम देना पड़ेगा। अगर आपके पास यहाँ पे यूजीसी का नेट है या फिर जेआरएफ है या फिर आपका आपके पास सीएसआईआर का नेट इंक्लूड जेआरएफ है, SLET, SET, GATE, ICMR, ICAR या फिर आपके पास University research fellowship है, आपने एम फिल किया है, एम टेक किया है, एम डी किया है, एम ई किया है, एम फार्मा किया है, टीचर फेलोशिप होल्डर हैं, अगर आपके पास इनमें से कोई क्वालिफिकेशन है तो आपको एग्ज़ाम देने से छूट मिल जाएगी, यानी आपको डायरेक्ट इंटरव्यू में अपेयर होना और यहाँ पे आप सिलेक्ट हो सकते हैं। ये दोस्तों आपका सिलेक्शन प्रोसीजर हो जाता है। इसके साथ यहाँ पे अगर हम बात करें इसके अन्य पॉइंट्स के बारे में तो यहाँ पे जो रिजर्वेशन पॉलिसी है वो स्टेट गवर्नमेंट के रूल के अनुसार आपको मिलेगी। आपके रेट में अगर हम क्वेश्चंस की बात करें तो ऑफलाइन आपका एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा और यहाँ पे आपके 50 एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चन होंगे, यानी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे, जिसमें आपके 50% क्वेश्चन होंगे आपके research मेथोडोलॉजी के और 50% क्वेश्चन आपके सब्जेक्ट स्पेसिफिक रहने वाले हैं। इसके साथ यहाँ अगर हम बात करें आपकी दोस्तों, अगर आप यहाँ पे सर्विस में हैं तो आपके पास नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट होना चाहिए। यहाँ पे इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई करने के लिए आपको मिनिमम 50% मार्क्स लाने रहेंगे सभी कैंडिडेट्स को। वहीं अगर आप आते हैं S C, S T, O B C की या फिर डिफरेंट लेवल कैंडिडेट्स हैं तो आपको यहाँ पे 45% मार्क्स इस एग्ज़ाम में ले आएंगे तो आप एग्ज़ाम क्वालिफाई कर पाएंगे और आप इंटरव्यू के लिए अपेयर हो जाएंगे। तो ये आपका यहाँ पे जो एडमिशन सिलेक्शन प्रोसीजर है वो हो जाता है। इसके अलावा यहाँ पे दोस्तों इस notification में आपके मैंने सारे पॉइंट्स बता दिए हैं और हम इसके Official साइट पे चलेंगे, कैसे अप्लाई करना है उसे भी हम देखेंगे। तो अगर आपको Official साइट का लिंक नहीं पता है तो मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। ये Official साइट का होम पेज है और यहीं पे आप आएंगे तो जो आपका phd admission notification है वो दोस्तों आपका यहाँ पे latest news में मेंशन किया गया। आप यहाँ से उसे डाउनलोड कर सकते हैं या फिर दोस्तों आप यहाँ पे जो आपके यहाँ पे notification है यहाँ पे भी वो मेंशन किया गया है, यहाँ से भी उसे आप डाउनलोड कर पाएंगे। तो वहाँ पे क्लिक करके आप उसे डाउनलोड कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए दोस्तों आपको यहाँ पे थोड़ा स्क्रॉल करना है, नीचे आना है, ये एडमिशन पोर्टल बनाया गया है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पे आप क्लिक करेंगे ये ऑनलाइन एडमिशन का यहाँ पे आपको लिंक का पेज बनाया गया है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। और जैसे यहाँ पे आप क्लिक करते हैं आपके सामने एक नया पेज खुलेगा, जहाँ से दोस्तों आप अगर ऑलरेडी रजिस्टर्ड हैं तो आपको यूज़र नेम और पासवर्ड फिल करना है और लॉगिन हो जाना है। अगर आप न्यू यूज़र हैं तो आपको क्रिएट न्यू अकाउंट पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपका जो अकाउंट है ओपन हो जाएगा, उसमें आपकी जो पर्सनल डिटेल्स हैं मांगी गई उनको आपको फिल फिल कर देना है और यहाँ से आप लॉगिन कर पाएंगे। इसके साथ यहाँ पे अगर आपकी किसी प्रकार की क्वेरी है तो नंबर्स और ईमेल आईडी दी गई है, वर्किंग टाइम में आप इन पर कॉल कर सकते हैं। इसके अलावा हम यहाँ पे क्रिएट न्यू अकाउंट पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सामने फिर से एक नया पेज खुलेगा। यहाँ पे आप न्यू ऑनलाइन एडमिशन पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपकी जो सब्जेक्ट है उसमें यहाँ पे लास्ट डेट फिर से मेंशन हो जाती है, तो आप यहाँ से इसे चेक कर सकते हैं और लास्ट डेट से पहले अपना एप्लीकेशन फॉर्म आप सबमिट कर पाएंगे। इसके साथ यहाँ पे दोस्तों आप अगर किसी प्रकार की क्वेरी है तो ये नंबर और ईमेल आईडी दी गई, इन पे अपना क्वेश्चन पूछ सकते हैं या फिर अपना क्वेश्चन आप हमें comment बॉक्स में पूछ पाएंगे। इसके अलावा पे दोस्तों आपका एग्जाम सेंटर और सिलेबस के बारे में रह गया, तो यहाँ पे दोस्तों जो आपका एग्जाम सेंटर है वो यहाँ पे इसकी University के मेन कैंपस में, इसके एफिलिएटेड कॉलेज में आपका एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा। और बात करें दोस्तों यहाँ पे इसके सिलेबस के बारे में तो इसके Official साइट पर आप विजिट कर सकते हैं और वहाँ से इसका जो ऑफिशियल सिलेबस है University का आप उसे चेक कर पाएंगे, उसके अकॉर्डिंग अपनी प्रिपरेशन कर सकते हैं।
ये आपके यहाँ पे सिलेबस का भी पॉइंट हो जाता है और इस तो इस notification में लगभग आपके सारे पॉइंट्स हो गए हैं। तो दोस्तों ये आपके यहाँ पे phd admission notification था जो kalyani university की तरफ से आवेदन पत्र मांगे गए थे। बहुत ही बेहतरीन विश्वविद्यालय, एलिजिबिलिटी रखते हैं तो जरूर आवेदन कीजिएगा। लगभग मैंने आपको सारे पॉइंट्स बता दिए हैं, एक आध अगर आप छूट गया हो तो अप्लाई करने से पहले उसे चेक कर लीजिएगा। तो दोस्तों हम वीडियो को यहीं पे समाप्त करेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए, चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दोस्तों जरूर प्रेस कीजिए जिससे कि वीडियो की लेटेस्ट notification सबसे पहले आपको मिले। मिलेंगे ऐसे ही अन्य phd की जानकारी के साथ अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, स्वस्थ रहें, मस्त रहें।